WhatsApp के अंदर तीन ऐसा सेटिंग है जिसके बारे में अभी तक 90% लोगों को पता नहीं है, और ये जो तीन सेटिंग है ये हमें जानना बहुत जरूरी है। इस वीडियो को पूरी देखना, देखने के बाद अगर आपको लगे कि ये वीडियो में आपको नॉलेजेबल मिला तो इसके बाद आप वीडियो को जरूर लाइक करना, और अगर सब्सक्राइब करना नहीं चाहता प्लीज लाइक जरूर करना। तो फ्रेंड्स चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। मैं हूं देवाशीष आपके साथ और आप देख रहे हैं techrik. तो फ्रेंड्स आप लोगों को मोबाइल स्क्रीन में लेके चला जाता हूं, तो आप देख सकते हैं मेरा स्क्रीन में आपको दिखाई देगा। तो आपको चले जाना है सेटिंग में। जो एक सेटिंग मैं अभी बता रहा हूँ, जो पहला सेटिंग है आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, और ये जो सेटिंग है ये हम हम लोगों के लिए बहुत ही जरूरी है। तो इसकी, इसके लिए आपको पहले चले जाना है आपकी अकाउंट में, जहां आपको दिखाई दे रहा है अकाउंट। तो पहले आपको दिखाई देगा सिक्योरिटी नोटिफिकेशन, उसके बाद आपको दिखाई देगा टू स्टेप वेरिफिकेशन। ये, ये जो सेटिंग है आपको करना जरूरी है। क्यों करना जरूरी है? क्योंकि हैकर लोग क्या करते हैं, कोई भी सिम कार्ड की नंबर जो है क्लोन करके WhatsApp ओपन करके किसी भी हालत में स्कैम कर सकता है, ठीक है। तो इसके लिए क्या है, टू स्टेप वेरिफिकेशन करना जरूरी है। तो इसके लिए मैं चला जाता हूँ टू स्टेप वेरिफिकेशन। ये जो टू स्टेप वेरिफिकेशन आपको दिखा रहा है, इसके नीचे आपको दिखाई दे रहा है एनेबल, तो आप जस्ट एनेबल को क्लिक कर दीजिए। इसके बाद आपको सिक्स डिजिट की पिन आपको डालना है इसके अंदर, तो मैं डाल देता हूँ। मैंने जो सिक्स डिजिट पिन नंबर मैंने डाल दिया। इसके बाद आपको ईमेल आईडी डालना है। इसके अंदर जो मेल आईडी हम डाल रहे हैं, इसमें क्या होगा, इसमें जो आपकी जो पिन वेरिफिकेशन हो रहा है, ये जो पिन है अगर आप भूल जाते, जब आप फॉरगेट मारेंगे तो अब इस जो मेल आईडी है आपको जरूरत होगा। तो इसके लिए मैं एक मेल आईडी डाल देता हूँ। तो डालने के बाद मैं उसको नेक्स्ट कर देता हूँ। नेक्स्ट करने के बाद मैं फिर से मेरे को और एक बार डालना है, तो मैं डाल देता हूँ फिर से। तो डालने के बाद इसको क्या करना है, आपको सेव कर देना है। तो सेव करने के बाद आप देख सकते हैं मेरा two step verification is enable हो चुका है। जो ये जो टू स्टेप्स वेरिफिकेशन है ये WhatsApp के लिए बहुत ही जरूरी है, हम लोगों को करके रखना चाहिए। क्योंकि अभी जो क्या हो रहा है, अभी फिलहाल हर जगह में सुनाई दे रहा है कि WhatsApp हैक हो रहा है या फिर हर चीज़ें हैक होते जा रहा है। तो इस, इस टाइम पे हम लोगों को खुद को सेफ रखना है, सिक्योर रखना है, इसके लिए आपको ये करना जरूरी है। इसके बाद आपको डन कर देना है। डन करने के बाद आप इसमें देख सकते हैं कि disable, change pin, unchange email ID आप कर सकते हैं बाद में। जो नेक्स्ट सेटिंग है शायद कुछ लोगों को पता है, कुछ लोगों को। तो ये जो सेटिंग है मैं आपको करके दिखाता हूं, तो चलिए मैं दिखा देता हूं। तो इसके लिए आपको जो सेटिंग के अंदर आपको दिखाई देगा स्टोरेज एंड डाटा, तो उसको आपको क्लिक कर देना है। तो क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं ये जो नीचे आपको दिखाई दे रहा है मीडिया ऑटो डाउनलोड, ठीक है। इसका मतलब है अगर कोई भी आपको वीडियो भेज रहा है और या फिर फोटोज भेज रहा है, ये क्या होता है, अपने आप ऑटोमेटिकली आपकी जो गैलरी है, मोबाइल की गैलरी है, ऑटोमेटिकली सेव हो जाता है, राइट। तो ये अगर आप चाहते हैं कि ऑटोमेटिकली सेव ना हो, मैं मैन्युअली जस्ट क्लिक करके मैं सेव करूंगा, तो इसके बारे में ये जो सेटिंग है आपके लिए बहुत ही काम की सेटिंग है। तो इसके लिए क्या करना होगा आप, तो आपको इसमें दिखाई दे रहा है व्हेन यूजिंग मोबाइल डाटा, मतलब आप जब मोबाइल डाटा को यूज कर रहे हैं तब क्या होगा, कोई भी आपको कोई वीडियोस या फिर फोटो भेजा तो उस टाइम पे क्या ऑटोमेटिकली इसमें क्लिक किया हुआ है, फोटोज ओनली डाउनलोड हो जाएगा मेरे गैलरी में। अगर मैं चाहता हूँ कि साथ में ऑडियो, वीडियो, डॉक्यूमेंट्स सब कुछ मेरा ऑटोमेटिकली डाउनलोड हो जाए तो सबको टिक मार के मैं ओके कर दूंगा, तो मेरा ये जो चीज़ है सब कुछ डाउनलोड हो जाएगा ऑटोमेटिकली, मेरे को बिना पूछे। मेरा जो गैलरी है उसमें ऑटोमेटिकली डाउनलोड हो जाएगा। तो सब लोग क्या करते हैं, ऐसे ही करके रखते हैं। तो क्या इसमें क्या प्रॉब्लम होता है कि आपकी जो मोबाइल की मेमोरी कार्ड है ये फुल हो जाता है, राइट। तो इसके बाद हम लोग सोचते हैं यार इसको कैसे बंद किया जाए। तो इसके बारे में ये जो सेटिंग है आपकी बहुत बड़ी काम की है। इसको क्या करना है, सब चीज़ को आपको अनटिक कर देना है। अनटिक करने के बाद आपको ओके कर देना है। इसमें क्या होगा, आपकी जो मोबाइल डेटा यूज हो रहा है, कोई भी WhatsApp के अंदर मैसेज, फोटोज, वीडियोस, चाहे कुछ भी डॉक्यूमेंट्स आए, ऑटोमेटिकली सेव नहीं होगा। जब कोई भी फोटोज या फिर वीडियोस आपके पास आएगा उस टाइम पे आप मैनुअली उसको सेव कर सकते हैं आपके गैलरी में। तो इसके बाद क्या है, व्हेन कनेक्टेड ऑन वाईफाई। तो इसका क्या सेटिंग है, ये जो है व्हेन कनेक्टेड ऑन वाईफाई, मतलब आप जब वाईफाई यूज कर रहे हैं उस टाइम पे आपकी जो फोटोज वीडियोस क्या ऑटोमेटिकली डाउनलोड होगा। अगर आप चाहते हैं कि नहीं तो सबको अनटिक कर दीजिए। इसके बाद क्या होगा, आपकी जो फोटोज वीडियोस और डॉक्यूमेंट्स जो है डाउनलोड नहीं होगा ऑटोमेटिकली। आप जो नेक्स्ट सेटिंग है ये बहुत ही काम की सेटिंग है, शायद 90% लोग नहीं जानते। अगर आप जानते हैं तो प्लीज इस वीडियो के नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो नेक्स्ट जो सेटिंग है आप इसकी इसी के नीचे देख सकते हैं, photo upload quality. Photo upload quality के मतलब जब आप किसी को कुछ भी भेजने जा रहे हैं, मतलब फोटोज या फिर वीडियोस भेज, भेजते हैं, तो उस टाइम पे क्या होता है ना, आपने जिसके पास भेजा है उसने जब रिसीव करता है फोटो को, तब क्या होता है, फोटोज की जो क्वालिटी है डिक्रीज हो जाता है। जो फोटोज की ओरिजिनल क्वालिटी होता है वो डिक्रीज हो जाता है। तो अगर आप चाहते हैं कि सेम जो क्वालिटी है वही मैं भेजना चाहता हूं, तो क्या करना है आपको, इसको क्या करना है, अभी ऑटो मोड पे, मतलब ये कैसे भी क्वालिटी भेज सकता है, डाउन करके भेज सकता है या, या बेस्ट क्वालिटी भेज सकता है। तो इसके लिए मैं बेस्ट क्वालिटी भेजता हूं कि कभी भी मैं फोटोज भेजूं या फिर वीडियोस भेजूं वो ओरिजिनल क्वालिटी में जाए। तो इसको क्लिक करके जस्ट आप ओके कर दीजिए और ये जो है सेटिंग आपके हो चुका है। और ये सेटिंग से आपका क्या होगा, ओरिजिनल जो क्वालिटी है आपके फ्रेंड्स के पास ओरिजिनल क्वालिटी में पहुंच जाएगा। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज कमेंट करके जरूर बताइएगा, और वीडियो को पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करना। अगर आप सब्सक्राइब करना नहीं चाहते प्लीज मेरा एक रिक्वेस्ट है, वीडियो को जरूर लाइक करना। तो फ्रेंड्स चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए बाय बाय।